कॉंग्रेस पार्टी में लेडर्शिप को लेकर छिड़े विवाद पर पार्टी के वरिष्ट नेता अपनी बात रख रहे हैं इनमें सबसे जाधा मुखर कॉंग्रेस के दिगशनेता कप्ल सिब्बल लग रहे हैं कॉंग्रेस वर्किंग कमिटी में चिट्टी परमची घमासान के बात से ही सिब्बल लगातार ट्वीट कर अपनी बात रख रहे हैं बुदुवार को कपल सिबल ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने सिध्धान्त, विपक्ष और समर्थन की बात कही अपने ट्वीट में सिध्धान्तों के लिए लड़ते समय जीवन में, राजनीती में, अदालत में, समाजक कारिकरताओं के बीच या सोशल मीडिया प्लै बारे में नहीं, ये मेरे देश के बारे में जो सबसे एहम है। सिब्बल ने तुरेंट ट्वीट कर दिया था। सिब्बल ने ट्वीट कर उस वक्त लिखा था। ट्वीट किया और अपने पहले ट्वीट को वापस लेने की बात कही। अपने दूसरे ट्वीट में उन्होंने लिखा। राहुल गांदी से नीजी तोर पर बात हुई और उन्होंने बताया कि मेटिंग में ऐसी कोई बात नहीं कही है। जिसके बाद मैं अपने ट्वीट वापस ले रहा हूँ। कपल से बाद के ट्वीट से ये कयास लगाए जा रहे हैं कि पार्टी में अभी भी सब कुछ ठीक नहीं है और वरिशनेता अभी भी नराज चल रहे हैं।